चलिए जानते हैं absinthium homeopathic medicine कैसे काम करती है, किन किन रोगों पर काम करती है और क्या उसके अंदर मुख्य सिम्टम्स पाए जाते हैं दोस्तों। तो ये रेमेडी सबसे ज़्यादा नर्वस सिस्टम पर काम करती है दोस्तों, हमारे ब्रेन के सिस्टम पर काम करती है एंड मन पर काम करती है, जिसके अंदर बच्चों के अंदर अगर दौरे पाए जाते हो, यानी कि बच्चे को दौरे आते हों और उसमें दौरे के दौरान पूरा शरीर या तो कांपता हो या फिर झटके आते हों और उसके साथ साथ पेशेंट को चक्कर आते हों। चक्कर कब आते हों? बेड से उठते हुए या किसी सीट से उठते हुए चक्कर आते हों और उसके साथ साथ नींद ना आना, यानी कि सारी रात बेचैन रहेगा पेशेंट और उसके मन में बहुत सारे भ्रम यानी कि हेलुसिनेशन रहेंगे दोस्तों, जिसमें उसे लगेगा कि जैसे मेरी खिड़की के बाहर मुझे कोई देख रहा है। डरावने सपने उस पेशेंट को आते हैं, नींद में बहुत डर वाले सपने उसके अंदर आएंगे। और अगर बच्चा है तो बच्चा बहुत जल्दी नर्वस हो जाता है, घबरा जाता है चीज़ों को लेकर और बड़ी स्टूपिड सी हरकतें करता है, यानी कि बचकानी हरकतें करेगा। एक यंग लड़का भी ऐसी हरकतें करने लगता है जैसे बिल्कुल बच्चा हो। और फ्रेंड्स, absinthium का पेशेंट जरा सी बात से ही ओवर एक्साइटेड हो जाएगा या फिर जरा सी बात से ही घबरा जाएगा, यानी कि नर्वस हो जाता है। तो ये कुछ मुख्य बातें हैं जो absinthium के पेशेंट में आपको मिलेंगी दोस्तों। अब जानते हैं absinthium शरीर के किस किन किन अंगों पर काम करती है। तो फ्रेंड्स, मन पर ये काम करती है। मन के सिम्टम मैंने बता ही दिए हैं। बहुत जल्दी पेशेंट घबरा जाएगा और या फिर बहुत जल्दी ओवर एक्साइटेड हो जाएगा, डरावने उसको सपने आएंगे और भ्रम उसके मन में रहते हैं कि मुझे कोई डरावनी चीज़ दिख रही है या कोई मेरा पीछा कर रहा है या कोई मेरे पीछे खड़ा है। इसके साथ साथ सर में चक्कर आते हैं और इनके चक्करों में खासकर ऐसे लगता है कि पेशेंट पीछे की तरफ को गिर जाएगा। उसके बाद ये मुंह पर भी काम करती है, गले पर भी काम करती है, पेट पर भी काम करती है, पेशाब में भी ये दोस्तों काम करती है दवाई। और उसके साथ साथ फीमेल्स के अंदर ये अगर राइट ओवरी में बहुत ज़्यादा पेन हो मेंसेस के दौरान तब भी ये दोस्तों दवाई काम करती है, या फिर बहुत ज़्यादा नाइटफॉल हो रहा हो एक मेल के अंदर तब भी ये दोस्तों रेमेडी काम करती है। और फ्रेंड्स, हार्ट पर भी ये रेमेडी काम करती है। उसमें ऐसा महसूस होता है जैसे छाती पर कोई बोझ रखा है और उसके साथ साथ दिल की धड़कन बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और ऐसा सोते वक्त भी देखने को मिल सकता है। तो ये है दोस्तों absinthium homeopathic medicine के मुख्य सिम्टम।